कोरोना वायरस के चलते निश्चित रूप से कई प्रकार के भ्रम, भय, डर होना सहज और स्वाभाविक भी है, लेकिन इसके बीच भी यदि इसकी कोई दवा नहीं है, इसकी कोई उपचार प्रक्रिया नहीं है, तो निश्चित मानना हमारे ऋषि लोग जैसा कहते हैं, यत पिंडे तद ब्रह्मांडे, जो कुछ इस ब्रह्मांड के पिंड में है वो देह के पिंड में है। तो आइए हम अपने देह पिंड में सप्त चक्रों की शक्तियों के माध्यम से और हमारे ब्रह्मरंध्र के द्वारा किस प्रकार से हम अपनी जीवनी शक्ति का संवर्धन करके निश्चित रूप से हम रोग प्रतिरोधक शक्ति को अपने अंदर कैसे बना सकते हैं। भाइयों बहनों, ये देह देवालय है, यह देह शिवालय है। यह देह एक सामान्य पंच तत्वों की एकमात्र आकृति और उसका रचा हुआ एक पुतला नहीं है। इसके अंदर अनेकों अनेक प्रकार के एक प्राकृतिक व्यवस्था इस प्रकृति माता ने हर बीमारी से लड़ने की स्वयं दे रखी है। जिस प्रकार से प्रकृति के अन्य जीव जंतु, सभी प्रकार की फसलें, सभी प्रकार के पेड़ पौधे, वनस्पतियां अपने अंदर आए हुए विकारों को स्वतः ही प्रकृति के ऋतुकालों के आधार पर उन्हें शरीर के मलमूत्र कप पसीने के द्वारा बाहर निकाल देती है। ऐसा ही कुछ हम इस समय भी दो मिनट के लिए सुबह और शाम खाली पेट इस क्रिया को करें। युग ऋषि पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने इस क्रिया का वर्णन व्यक्तित्व विकास की उच्च स्तरीय साधनाएं खंड नंबर 20 में Khechari mudra का विज्ञान लिखा है। वैसे ये योगियों की एक बहुत ही अद्भुत और उच्च स्तरीय क्रिया है। इस क्रिया को करने से भूख प्यास नियंत्रित होती है, जीवनी शक्ति बढ़ती है, नशे की आदत छूटती है। यदि कोई नशीली दवाइयाँ या कोई नशे की कोई गिरफ्त में आदमी किसी आदत का यदि गुलाम भी है, उसको बार-बार ब्राउन शुगर, स्मैक, शराब, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, चाय, कॉफ़ी की याद आती है या कोई नशीली दवाओं के, तो उनसे भी वो मुक्ति पा सकता है। इसको तीन मिनट तक सुबह और शाम इस प्रकार से करने पर आपके मस्तिष्क मध्य में ब्रह्म नाड़ी होती है और दाहिनी तरफ विष्णु नाड़ी और बाईं तरफ रुद्र नाड़ी, और ये पूरा हमारा जो मस्तिष्क केंद्रीय कार्यालय, ये इस पूरे देह पिंड का ब्रह्मरंध्र के द्वारा हम ब्राह्मी चेतना का जागरण कैसे कर सकते हैं और कोरोना की बीमारी से स्वयं से हम अपनी शक्तियों को जगा करके कैसे लड़ सकते हैं।
भाइयों बहनों, वैसे भी विज्ञान मानता है कि विश्व की सबसे बड़ी दवा का नाम है सलाइवा लार। जो मनुष्य की लार बनती है, ऐसी ही लार कुत्ते की, बिल्ली की, गाय की, अन्य पशु पक्षियों के, ये सारे पशु पक्षी बड़े बड़े घाव अपनी लार के द्वारा भर लेते हैं। कुत्ते को देखा होगा, गाय को देखा होगा, अन्य जंगल में रहने वाले वन्य प्राणियों को देखा होगा। इनको जब कोई चोट, कोई बीमारी, कोई घाव होते हैं तो बड़ी बड़ी बीमारियों के घाव भी अपनी लार से चाट चाट करके भर लेते हैं। ये जीवान सामान्य नहीं है, इसमें लार बनाने के अग्रभाग पर अद्भुत औषधि गुण होते हैं। आइए अब हम आपको Khechari mudra का सलाइवा बनाने का एक वैज्ञानिक तरीका सिखाते हैं। हमारे ऊपर तालू पर Khechari mudra का एक स्थान होता है, एक रुपए के सिक्के के आकार में एक जगह होती है जिसे हम ब्रह्म कपालिका, ब्रह्मरंध्र का चौबीस शक्ति केंद्रों का द्वार कह सकते हैं। और इन ग्रंथियों के ऊपर जैसे जीवा का अग्रभाग ऊपर के तालू पे जाके लगाएंगे, आगे पीछे दायां बायां ऊपर नीचे वृत्ताकार गोल जब चलेगा तो निश्चित रूप से ये लार हमारे जीवन में जा करके उन ग्रंथियों का जागरण करेगी जो हमारी बीमारी से लड़ने की ताकत पैदा करेगी, भूख प्यास का नियंत्रण करेगी, नशे की आदत को छुड़ाएगी। आइए देखते हैं, ये कान के साथ दिखाई दे रहा है जैसे गर्भकाल में माँ के गर्भ में बच्चा, तो ये उसका सिर है, ये धड़ है, पैर है। अनेकों प्रकार की चिकित्साविद इस बात को कहते हैं एक सौ तैंतीस प्रकार की बीमारियां कान के द्वारा ठीक होती है। एक्यूपंचर, एक्यूप्रेशर में इस चिकित्सा का बड़ा वर्णन आता है। तो आइए देखते हैं, ये मस्तिष्क का स्थान है। बाएं हाथ से दाहिने कान को और दाएं हाथ से बाएं कान को इस प्रकार से हम पकड़ लेते हैं। अपनी जीबान को इस प्रकार से बाहर निकालना है, ऊपर के तालू पे ले जा करके जीभा के अग्रभाग को ऊपर नीचे आगे पीछे दायां बायां मसाज करना है। दोनों दांतों में गैप है, होठ बंद है, कमर पीठ गर्दन सीधी है। अब हमने पूरी रीढ़ की हड्डी को सीधा रखा है। चक्रों की शक्तियां मूलाधार चक्र से सहस्त्रार चक्र तक एक रीढ़ की हड्डी सीधी हो चुकी है। करोड़ रज्जु मेरुदंड मार्ग जीवन चेतना का जीवनी शक्ति का केंद्र बिंदु मूलाधार चक्र से सहस्त्रार चक्र तक पांचों तत्वों का स्थान भी इसी में समाया हुआ है। जहां पर मूल बंद लगता है उस स्थान के ऊपर हमारा पृथ्वी तत्व होता है। मलमूत्र छिद्रों के मध्य में स्वाधिष्ठान चक्र, जहाँ पे जल तत्व, नाभि मंडल जहाँ पर अग्नि तत्व, हृदय मंडल जहाँ पे प्राण तत्व और कंठ जहाँ पे हमारा आकाश तत्व, इन पंच तत्वों का ध्यान करते हुए ऊपर के तालू पे गायत्री महामंत्र या ओम का नाद आती जाती श्वास पर बोलते रहें। मानसिक रूप से प्राण शक्ति नाद ब्रह्म के द्वारा गायत्री महामंत्र की 24 शक्तियों का जागरण, ब्रह्म कमल, ब्रह्मरंध्र, मस्तिष्क मध्य, अमृतपान, सोमपान, पेयपान, जीवनी शक्ति का आधार मनुष्य की लार सलाइवा बनाइए। धीरे धीरे लार बने, पीते जाइए, आगे पीछे, दायां बायां, ऊपर नीचे। ऊपर के तालू पर ही मालिश करना है। एक रुपए के सिक्के के आकार में खुरदुरे ज्वार, राई, बाजरे जैसे दाने हैं, इन पर मालिश करते रहें, करते रहें। भूख प्यास का नियंत्रण करें, नशे की आदत को छुड़ाएं, जीवनी शक्ति को बढ़ाएं। उगते हुए चंद्रमा का ध्यान, चंद्रमा का प्रकाश हमारे मस्तिष्क में आ रहा है। रोम रोम, कण कण, शरीर का जर्रा जर्रा, नस नस चंद्रमा के अमृत किरणों से पुलकित सुरभित प्रवाह, शीतल प्रवाह, लार बने पीते जाइए। पूरा ध्यान पूर्णिमा के पूर्ण चंद्रमा का ध्यान, शरद पूर्णिमा का पूर्ण चंद्रमा जो अमृत किरणों को लेके आया है उसका ध्यान करें। कमर पीठ गर्दन सीधा, लार बने पीते जाएं। तीन मिनट प्रतिदिन, सुबह शाम खाली पेट। सांस छोड़ते जाएं, धीरे धीरे सांस लेते जाएं, सांस छोड़ते जाएं, सांस लेते जाएं। हाथों को इतना मसाज करें, उंगलियों उंगलियों को फंसा दें और फिर मसाज करें। कानों की मसाज करें, धीरे धीरे दायां बायां मसाज करें। अंगूठा अंदर, मुट्ठी बंद, हाथों को ऐसे रखें, दायां बायां ऊपर नीचे। धीरे से शरीर को रिलैक्स छोड़ दीजिए। भाइयों बहनों, ये क्रिया हम अब तक हजारों साधकों को इस प्रकार की क्रिया के माध्यम से उनको अनेकों अनेक प्रकार के रोगों, तनाव, कष्टों से मुक्ति में इसका लाभ मिला है। आप भी कर करके देखें। हम लोग प्रतिदिन इसको करते हैं और बहुत ही अगणित और दिव्य लाभ होते हैं। युग ऋषि ने उसमें विस्तार से इसका वर्णन किया है और बहुत ही इसका वर्णन दुर्गा सप्तशती और शिव पुराण में भी आता है। बहुत बहुत धन्यवाद।